Hello everyone and I hope आपकी प्रिपरेशन बहुत बढ़िया चल रही होगी। तो गाइज आज बहुत टाइम के बाद हम मिल रहे हैं। आज हम एक इंपॉर्टेंट मुद्दे पे डिस्कस करेंगे कि भाई एक एस्पिरेंट अपना रूटीन कैसे सेट कर सकता है और एक एस्पिरेंट का रूटीन कैसा होना चाहिए। क्योंकि देखो यार, जब तक आपका रूटीन अच्छा नहीं है, जब तक आप सिस्टमेटिक वे में, डिसिप्लिन वे में अगर आप स्टडी नहीं करोगे तो फिर थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी। क्योंकि यार आज की डेट में देखो रिसोर्सेज की कमी तो नहीं है, सबके पास मटेरियल है, लेक्चर्स है, नोट्स हैं, आपको पता है इट इज़ अवेलेबल एवरीवेयर। लेकिन जब तक कि आपका रूटीन ही सेट नहीं है, आपका पढ़ने का मन ही नहीं कर रहा, आपकी वो कंसिस्टेंस, कंसिस्टेंसी ही मेंटेन नहीं हो रही, तो फिर सारी चीज़ें किसी काम की नहीं है। और आज की डेट में एक एस्पिरेंट के लिए सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि यार मैं कैसे उस रूटीन को सेट करूं। तो मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप एक प्रोसीजर मैं बताऊंगा, क्योंकि ऐसा नहीं होता है कि यार आपने सोचा कि भाई ठीक है, मैं मेरे को कल से यूपीएससी की प्रिपरेशन करनी है तो मैं कल से आठ घंटे पढ़ूंगा जी, ठीक है जी, सुबह तीन घंटे पढ़ूंगा, दिन में दो घंटे और रात को तीन घंटे, और ठीक है जी प्रिपरेशन हो जाएगी। ऐसा नहीं होता यार, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जिनको आपने इनटू अकाउंट लेना है, then you have to work on them. सीधे स्टार्ट करेंगे। मैंने कुछ की पॉइंटर्स लिखे हैं जिसके बेसिस पे मैं आपको सिस्टमेटिक वे में चीज़ें समझाऊंगा, है ना, क्योंकि बहुत सारे भाई बहुत बार वीडियो सिस्टमेटिक नहीं हो पाती है, लेकिन आज सिस्टमेटिक होंगी। तो सबसे पहला पॉइंट ये होता है कि देखो, अब सीधे आप इसको नोट डाउन कर सकते हो एंड इन चीज़ों को नोट डाउन करना एंड ट्रस्ट मी, ये जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ अगर आपने अप्लाई कर दी ना, मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ आपकी प्रिपरेशन बहुत ज़बरदस्त होगी। लेकिन ये चीज़ें फॉलो करनी पड़ेंगी यार। देखो थोड़ी समस्या आएगी, थोड़ी दिक्कत आएगी, मन नहीं करेगा, चैलेंजिंग लगेगा, बट देखो यार अगर आपको चार पाँच लाख लोगों में से अगर वन एट्टी में आना है, यानी वन एट्टी I A S की सीट्स होती हैं, तो you have to do things differently, you have to push yourself, you have to do extra efforts and you have to be disciplined. There is no other option, there is no shortcut. ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात है कि हम अपना रूटीन कैसे सेट करें। रूटीन सेट करने से पहले आपको दो चीज़ें करनी होंगी, यानी पहला स्टेप होता है अपना सोने का टाइम यानी स्लीपिंग साइकिल एंड अपनी ईटिंग शेड्यूल। ये दोनों चीज़ें आपको सेट करनी पड़ेंगी। नो कुछ नहीं यार, देखो ऐसा नहीं कि मैं जब मन करता है पढ़ूंगा, जब बहुत से बोलते हैं ना मैं जब मन करता है पढ़ता हूँ, सुबह उठा पढ़ लिया, दिन में मन किया, यार ये मन पे नहीं चलना आपको। मन पे चलोगे तो फिर कभी मन बोलेगा आज पढ़ना ही नहीं है, तो फिर आप नहीं पढ़ोगे। मन पे नहीं चलना है आपको, अपने गोल के अकॉर्डिंगली चलना है। सबसे पहला काम है आपका सोने का रूटीन सेट करो। भाई बारह बजे सोता हूँ, छः बजे उठता हूँ, क्लियर कट। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ रोबोट वाला रूटीन होना चाहिए कि बारह बज गए तो बिल्कुल सारा काम एकदम बंद करके सीधे सो गए, नहीं। बारह बजे का सोने का है तो साढ़े बारह चल जाएगा, कभी काम जल्दी कंप्लीट हो गया तो साढ़े ग्यारह चल जाएगा। एक घंटे का वो बफर, बफर पीरियड रहेगा, प्लस माइनस थर्टी मिनट्स। दो बजे तक पढ़ाई हो रही है, कभी टू थर्टी आपने पढ़ लिया, दैट इज़ फाइन. एक मोटा एक, एक टाइम सेट होना चाहिए कि भाई दो बजे तक मेरी पढ़ाई होगी या दो बजे तक मेरी एक्टिविटीज़ होंगी, दैट्स इट. या बारह बजे तक होगा या ग्यारह बजे होगा। और उठने का time has to be clear.
उठने के टाइम के साथ आपने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। भाई अगर पाँच बजे उठना है तो पाँच बजे उठना है, छः बजे उठना है तो छः बजे उठना है। यहाँ पे ऐसे नहीं कि यार मन नहीं कर रहा, चलो पूरा दिन है, फुल टाइम है स्पेंड कवर कर लूँगा। यार देखो यहीं पे तो डिसिप्लिन की बात आती है, छोटी छोटी चीज़ें ही आपके you know बहुत बड़ा एक रोल प्ले करती हैं। तो you can not compromise with these small things. अगर आप दो बजे सो रहे हो तो ठीक है आठ बजे उठूँगा मैं, लेकिन फिर उठूँगा प्रॉपर उसी टाइम पे जो मैंने डिसाइड किया है। तो यहाँ से आपका will power भी स्ट्रांग होगा। जब आप अपनी जो चीज़ें प्लान करते हो एंड you follow it, तो will power होता है स्ट्रांग। दूसरे पॉइंट की बात आती है नहीं, और खाने का टाइम, जैसे मतलब ब्रेकफास्ट है कि भाई ब्रेकफास्ट नाइन नाइन थर्टी पे, दिन में अपना लंच है वन थर्टी टू पे, और रात को डिनर है नौ, साढ़े नौ, साढ़े आठ, जो भी है, that's it. It has to be clear. ऐसा नहीं कि कभी भाई मैं नौ सात सेवन थर्टी पे मैंने अपना डिनर कर दिया, कभी साढ़े नौ हो रहे, कभी ग्यारह बज रहे हैं, यार ये सब चीज़ें नहीं वर्क करती हैं, है ना, ये सूट नहीं करता एक प्रॉपर डिसिप्लिन पर्सन को। सेकंड थिंग इज़, अब ये तो चलो एक रूटीन था, चलो मान लेते हैं कि थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है, दैट इज़ फाइन. अब मुद्दे की बात आती है, you have to set your macro targets. Macro target set करना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है, क्योंकि होता क्या है ना, कई बार हम प्लानिंग नहीं करते हैं कि यार ठीक है, बहुतों का क्या रहता है कि ठीक है मैं अभी एनसीईआरटी पढ़ रहा हूँ जी पॉलिटी की, ठीक है यार इसके बाद ना मैं इकोनॉमिक्स पढ़ लूँगा, इकोनॉमिक्स की एनसीईआरटी पढ़ लूँगा, यार अभी थोड़ा सा मैं आंसर कर लेता हूँ, यार ऐसा नहीं चलेगा सीन। पहले तो अपना अटैम्प्ट फिक्स करो, ट्वेंटी फोर में देना, फाइव में देना है, तो एक प्लान बनाओ कि ट्वेंटी फोर का मेरा अटैम्प्ट है तो ये है भैया मई में एग्जाम, और मेरा सिलेबस हो जाना चाहिए मार्च में कंप्लीट, और मेरे पास ये कोर सब्जेक्ट्स हैं वो प्रीलिम्स मेंस जो दोनों में आते हैं, पहले मैं इनको कवर करूंगा, फिर उसके बाद मेंस के सब्जेक्ट करूंगा, हर कोर सब्जेक्ट को मैं इतना इतना टाइम दूंगा और इस टाइम पे मेरा कंप्लीट होना चाहिए। जैसे मैं अपना बैच की बात करता हूँ, मैंने क्लियर कट रखा है कि भाई फोर्टी फाइव डेज में हम चीज़ों को कवर करेंगे, फाइव सेवन डेज रिविजन में देंगे, पॉलिटी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, इसके बाद हिस्ट्री स्टार्ट करेंगे, फिफ्टी, फिफ्टी फिफ्टी फाइव डेज में history plus art and culture cover करना है तो करना है, उसके बाद ज्योग्राफी, इतने टाइम पे हमने ज्योग्राफी कवर करना है, फिर एनवायरनमेंट, फिर आर्ट एंड कल्चर, और जो मेंस के सब्जेक्ट्स हैं जो छोटे मोटे वो तो पाँच पाँच दस दस दिन में हो जाएंगे, एकदम क्लियर है। ये पैरेलल प्लान आपका फिक्स होना चाहिए, मैक्रो प्लान। उसके बाद उसी मैक्रो प्लान को आपको ब्रेक करना है वीकली और डेली पे। अब आपने एक सेट कर दिया कि ठीक है भाई मेरा फोर्टी डेज का टारगेट है पॉलिटी का, प्रीलिम्स प्लस मेंस, जो भी चीज़ें आप सब्जेक्ट कवर करोगे उसको दोनों पर्सपेक्टिव से आपने पढ़ना है, prelims as well as mains. Forty days का आप आपने टारगेट सेट करने में फोर्टी डेज में मेरा ये है सिलेबस, ये है मेरा रिसोर्सेज। अब फोर्टी डेज में आप ब्रेक कर दो उसको कि भाई वीकली बेस पे इतना कंटेंट मेरा होना चाहिए। सिंपल सी बात है, अगर आपका फोर्टी डेज का कंटेंट नहीं हुआ तो जाहिर सी बात है आपका जो अगला सब्जेक्ट है वहाँ पे आप पॉलिटी पढ़ोगे या फिर यानी कि एक सब्जेक्ट को आप पढ़ोगे, वहाँ पे फिर वो चीज़ कवर नहीं हुई, फिर ऐसे करके इन दी एंड आपका सिलेबस कवर नहीं होगा। तो it has to be clear कि भाई ये मेरा टाइम मैंने बड़े सोच समझ के दिया है, इस पे मुझे कवर करना है तो करना है, there is no other option. अगर अगले साल एग्जाम मुझे निकालना है, उन पाँच लाख लोगों में से मुझे टॉप टू हंड्रेड में आना है या टॉप एट हंड्रेड में आना है, तो I have to do this, that is the only thing.
इसके बाद आपने वीकली टारगेट सेट कर दिया कि भाई ठीक है वीकली प्लान है, इतना इतना मैं चैप्टर्स कवर करूँगा, इतना ऑप्शनल के मैं टॉपिक्स कवर करूँगा, बाकी डेली बेस पे जो मेरी एक्टिविटीज चल रही है जैसे करंट अफेयर, रिवीजन, वो चलता रहेगा। तो ये एकदम क्लियर होना चाहिए आपको। You have to set the macro targets, उनको वीकली और डेली बेस पे आपने ब्रेक करना है तो करना है। उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आती है, जो ये चीज़ बहुत से लोग मिस करते हैं, एक आपको हैवी स्लॉट पकड़ना पड़ेगा दिन का। देखो जनरली हमारे स्टडी स्लॉट क्या होते हैं, मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग का एक टाइम हो गया है ना। बहुत से जैसे मॉर्निंग में पूरा अगर अच्छे से पढ़ते हैं तो एक आफ्टर इवनिंग का टाइम हो गया, एक नाइट का टाइम होता है, तीन ही मेजर स्लॉट्स होते हैं। बहुत से लोग क्या गड़बड़ करते हैं ना, वो रात का स्लॉट अच्छे से यूटिलाइज करते हैं ना मॉर्निंग का। मॉर्निंग या नाइट एक स्लॉट आपका दमदार होना चाहिए जिसमें फिफ्टी परसेंट आपकी पढ़ाई निकल के आ जाए। बहुत से लोग क्या करेंगे, जल्दी सो जाएंगे ग्यारह बजे, तो रात का स्लॉट तो नहीं हो पाया उनका यूटिलाइज अच्छे से, फिर लेट उठेंगे वो सात आठ बजे और मॉर्निंग में भी नहीं कर पाएंगे अच्छे से पढ़ाई। तो यार आपने अपने दो मेजर स्लॉट्स को तो ऐसे ही बर्बाद कर दिया। या तो लेट स्टडी करो दो तीन बजे तक, कि मेरा नाइट का जो टाइम है नौ बजे से तीन बजे तक आपने पढ़ लिया, पाँच घंटे की आपकी पढ़ाई निकल के आ गई यार, आपने फिफ्टी परसेंट ऑफ दी जो डेली का जो टारगेट है, fifty percent of your daily study आपने एक झटके में कवर कर दी। या तो फिर अर्ली उठो कि दस बजे ग्यारह बजे सोता हूँ मैं, सुबह चार पाँच बजे उठूंगा, या तीन चार घंटे में मॉर्निंग में अच्छे से कवर करूंगा। लेकिन एक टाइम आपको पकड़ना पड़ेगा। और ये मैं I think mostly ये जैसे वर्किंग पर्सन होते हैं या हाउस वाइफ्स होती है ना, उनको बहुत प्रॉब्लम आता है कि हमारा शेड्यूल या रूटीन नहीं सेट हो रहा है। तो ये चीज़ तो आप लोग के लिए वंडर्स वर्क करेगा। तो this is what you have to do कि आपको ये सेट करना पड़ेगा, या तो अर्ली मॉर्निंग उठो या लेट नाइट, एक स्लॉट आप पिक कर दो, क्योंकि अगर इसमें आपने फोर फाइव आवर्स की स्टडी कर दी तो थ्रू आउट द डे आपको जस्ट थ्री फोर आवर्स, या फिर मैं ये नहीं कहता आवर्स के हिसाब से आप पढ़ाई करो, बट कहने का मतलब ये कि ड्यूरेशन आपका बढ़ जाएगा पढ़ाई का। अगर आपको सिलेबस टाइम पे कवर करना है तो स्टडी ड्यूरेशन आपको बढ़ाना पड़ेगा। दो चार घंटे में थोड़ी काम चलेगा यार, आपको छः घंटे आठ घंटे या दस घंटे देने पड़ेंगे, और एग्जाम से पहले दस बारह घंटे देने पड़ सकते हैं, मतलब कि ड्यूरेशन आपको स्टडी का बढ़ाना पड़ेगा। It is as simple as that. तो ये आपको पिक करना पड़ेगा, या तो लेट नाइट स्टडी करना है या अर्ली मॉर्निंग स्टडी करना है, but one time you have to pick. ऐसा नहीं कि जल्दी सो रहे हो लेट उठ रहे हो, ना लेट नाइट स्टडी हो पा रही है ना अर्ली मॉर्निंग स्टडी हो रही है, और फिर बीच में तो फिर पता ही यार दिन में शाम में वो थोड़ा एक चैलेंजिंग पार्ट तो हो जाता है। तो जो एक एस्पिरेंट जो you know अच्छा खासा पढ़ता है तो या तो वो लेट नाइट स्टडी करता है और अच्छा खासा टाइम निकालता है और मॉर्निंग में या तो ठीक है। तो ये अनदर थिंग। एक और चीज़ होता है कि स्लॉट्स आपको सेट करने हैं। देखो एक डिसिप्लिन होना बहुत ज़रूरी है। यूपीएससी प्रिपरेशन एक ऐसी प्रिपरेशन, देखो स्कूल कॉलेज का ज़माना गया, यहाँ पे ना आपके पेरेंट्स बोलेंगे कि बेटा पढ़ लो एग्जाम आ रहा है, कोई नहीं बोलेगा आपको, ना आपके फ्रेंड्स बोलेंगे, नो बडी will say. ये जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आते हो, जब आप प्रिपरेशन फेज में आते हो, नो बडी will say कि पढ़ लो भाई एग्जाम है, पढ़ लो भाई ऐसा है, कोई नहीं बोलेगा यार। देखो आपको अपनी चिंता होनी चाहिए, मेरा करियर, मेरी लाइफ, मेरा गोल, मेरी पोस्ट, बनूंगा तो मैं ही बनूंगा ना, अगर मैं एग्जाम निकालूंगा तो मैं ही तो आईएएस बनूंगा, कोई और थोड़ी बनेगा। अगर मैं एग्जाम निकालूंगा तो मुझे ही तो रिस्पेक्ट मिलेगी, मुझे ही तो सब कुछ मिलेगा, तो फिर कोई क्यों बोलेगा भाई। You have to be you know worried about your goal. भाई आपका गोल है, आपका करियर है यार।
आईएएस आप ही बनोगे, पावर आपको मिलेगी, अथॉरिटी आपको मिलेगी, रिस्पेक्ट आपको मिलेगी, समझ रहे हैं? तो अपने गोल के लिए थोड़ा सा चिंता होनी बहुत ज़रूरी है, वो डिसिप्लिन होना बहुत ज़रूरी है। डोंट एक्सपेक्ट कि सामने वाला आपको मदद करेगा, कोई मिरेकल होगा, मैजिक होगा, सामने वाला एक एंजल बन के आएगा, कुछ नहीं होगा भाई। You have to be you know on your own, you are on your own, ठीक है? तो डिसिप्लिन होना बहुत ज़रूरी है। तो आप एक स्लॉट सेट करो, एक मोटा मोटा स्लॉट सेट होना चाहिए कि भाई ठीक है, देखो यार सबका अलग होता है ना, कोई वर्किंग पर्सन है, कोई कॉलेज पर्सन है। मैं अगर अपनी एक फुल टाइम एस्पिरेंट की बात मैं अगर बताता हूँ, मैं अपना एग्जांपल देता हूँ, तो मेरा क्या होता है कि मैं मैं अगर स्लॉट देखूंगा यार, देखो मॉर्निंग का स्लॉट मैंने देखा यार, मॉर्निंग का स्लॉट अच्छा था, कोई डिस्टर्बेंस नहीं होता, तो मॉर्निंग का स्लॉट में अच्छी पढ़ाई होगी। दिन के टाइम में भी कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा, तो दिन के टाइम में भी अच्छी खासी नैप लेने के बाद शाम को इवनिंग में थोड़ा सा पढ़ाई अच्छी होगी और रात को अच्छी पढ़ाई होगी। तो वैसे आपका भी होगा कि भाई घर में जिस टाइम पे जो घर से प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो जिस टाइम पे कोई डिस्टर्बेंस नहीं है उस पर आप उसको अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हो। आप पिक कर दो ना यार स्लॉट। बहुत से बोलते हैं डिस्टर्बेंस होता है, पढ़ाई नहीं होती, या ट्वेंटी फोर आवर्स तो नहीं होती होगी ना डिस्टर्बेंस, पाँच छः घंटे यार, सात आठ घंटे, कुछ तो ऐसा रात को थोड़ी होगी डिस्टर्बेंस दस बजे के बाद, या अर्ली मॉर्निंग तीन चार बजे थोड़ी होगी disturbance. You have to pick out the time ना भाई। एग्जाम आपका है, आपको निकालना पड़ेगा time. You can not blame the situation and surrounding कि भाई नहीं डिस्टर्बेंस होता है, मेरे को नींद आती है, मेरा मन नहीं कर रहा, मेरे डिस्ट्रैक्शन हो रहा है, ये वो। You can not give these excuses. It is very clear. अगले साल एग्जाम है, मुझे सिलेबस कवर करना है, I have to study, I have to find ways, I have to find the time. Very simple, clear cut. थोड़ा सा आपको लग रहा होगा यार, है ना, मैं थोड़े स्ट्रॉन्ग वर्ड्स लग रहे होंगे, बट देखो यार सच बोलूँगा आप लोगों के साथ, है ना, ऐसे चुबली चुबली बातें नहीं करूँगा कि नहीं हो जाएगा भाई, आराम से हो जाएगा, नहीं होता भाई। You have to be ruthless. Exam है भाई, इतनी बड़ी पोजीशन है, निकालना पड़ेगा टाइम, लेट नाइट पढ़ना पड़ेगा, अर्ली मॉर्निंग उठना पड़ेगा, डिस्ट्रैक्शन को हटाना पड़ेगा, मोबाइल सोशल मीडिया इनको थोड़ा सा लिमिट करना पड़ेगा, अननेसेसरी फ्रेंड्स के साथ चैटिंग, घूमना फिरना लिमिट करना पड़ेगा if you want to reach at that India top position, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, तो डिसिप्लिन होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और उसके बाद तो देखो जब ये सारी चीज़ें आपने कर दी तो आपका देखो रूटीन सेट हो गया है, पढ़ाई का रूटीन सेट हो गया, आपका मैक्रो माइक्रो प्लान रेडी हो गया है। अब आप इट इज़ वेरी ईजी भाई, मॉर्निंग जब आप स्टार्ट करते हो अपना शेड्यूल, एक ऑब्वियसली जैसे आपने शेड्यूल सेट करते डेली बेस पे मुझे क्या कवर करना है, कुछ बेसिक टिप्स मैं अगर आपको बोलूँ, जैसे कि मोबाइल, भाई पढ़ने से पहले और पढ़ने के बीच में मोबाइल यूज़ मत करना। बहुत सारे लोग परेशान हैं, जब मेरी बात होती है बोलते डिस्ट्रैक्शन हो रहा है, कंसिस्टेंसी नहीं बन रही, ये वो। मैं सिंपल बोलता हूँ भाई मोबाइल कभी यूज़ करते हो आप पढ़ाई के बीच में? हाँ मोबाइल बीच में हम कर लेते हैं, मत करो, नहीं करना। जब पूरी स्लॉट आपका कवर हो जाएगा देन ओपन योर मोबाइल. भाई कहाँ भाग रहा है मोबाइल यार, मैसेजेस या Instagram या यूट्यूब आप दिन में एक बार भी चेक करोगे तो दैट इज़ सफिशिएंट, कुछ मिस थोड़ी हो रहा है आपका। लेकिन उसको बीच बीच में पढ़ाई के बीच में खोलोगे तो भाई आपका पूरा कैरियर दाव पे लग रहा है, समझ रहे हैं इस चीज़ को। मोबाइल पढ़ने से पहले नहीं खोलना, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें सर्च करनी है वो इन दी एंड, ठीक है, जब पढ़ाई स्लॉट कंप्लीट हो जाएगा तब मैं सर्च करूँगा।
अननेसेसरी पढ़ाई से पहले चैटिंग, गॉसिप्स, बातें, ये वो कुछ नहीं करना, मन में घूमती हूँ सारी चीज़ें। यू हैव टू बी एकदम क्लियर। देखो एक चीज़ ये होती है कि भले आप सिर्फ छः आठ घंटे पढ़ते हो, लेकिन यूपीएससी यानी एक प्रिपरेशन जोन में आपको ट्वेंटी फोर आवर्स रहना है, ये आपको दिमाग में बैठाना पड़ेगा। इट इज़ नोबडी सेइंग कि बारह चौदह घंटे पढ़ो, पढ़ना आपने छः आठ घंटे ही है, लेकिन उस जोन में रहना बहुत ज़रूरी है। ये नहीं कि आपने छः आठ घंटे मस्त पढ़ाई करी फिर वापस अपने वो बस पुराने रूटीन में आ गए, अननेसेसरी जो कचरा है वो दिमाग में डाल रहे हो, तो जो आपने पढ़ा है सात आठ घंटे वो सब बेकार चला जाएगा, है ना। एक जोन में रहना है। अब तो भाई आप एक ऑफिसर बनने वाली प्रतिक्रिया शुरू हो चुकी है, तो आप अपने आप माइंड को you know divert या डर्टी नहीं करना चाहोगे विद अननेसेसरी इंफॉर्मेशन जो किसी काम की नहीं है ना, जो आपकी ग्रोथ में आपको मदद नहीं करी। सिंपल सा कंसेप्ट है, जो चीज़ आपको ग्रो नहीं कर रही है या जो आपको मदद नहीं कर रही है आपको ग्रो करने में, उसको हटाओ लाइफ से, एज सिंपल एज that. ठीक है, टफ होगा, चैलेंजिंग होगा, बट लॉन्ग टर्म में यही आपको सक्सेस दिलाएगी। तो बस यही चीज़ें होती है। बाकी पढ़ते वक्त चीज़ों को ध्यान से पढ़ो यार, थोड़ा मेडिटेशन स्टार्ट करो, रात को सोने से पहले कुछ अच्छी स्पिरिचुअल सेल्फ हेल्प बुक्स पढ़ने की हैबिट डालो। रात को सोने से पहले मोबाइल ज़्यादा नहीं करना चाहिए, वही सबकॉन्शियस माइंड में घूमता रहेगा, फिर अगले दिन उठते ही आपको मोबाइल की लत लग जाएगी। बार बार छोटी छोटी बात पे मोबाइल नहीं खोलना है, थोड़ा मोबाइल को साइड रखना है, है ना। एक्सरसाइज को इंक्लूड करो अपने लाइफ में, अच्छा हेल्दी खाना खाइए। और जब पढ़ते हो तो पढ़ते पढ़ते देखो, मैं कहूँगा कि छोटे छोटे जो कोई कंसेप्ट या चीज़ें आप पढ़ते हो समझते हो, छोटे छोटे नोट मेकिंग वाली हैबिट ऐड कर दो लाइफ में, रिवीजन में आसानी होगी। I am not saying कि नोट्स मेकिंग नहीं मैं बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ नोट डाउन करो उन चीज़ों को जो आपने पढ़ा है समझा है। कोई आपने एक पैराग्राफ पढ़ा है या आपने कोई कंसेप्ट पढ़ा है इकोनॉमिक्स का, जैसे चैलेंजिंग सब्जेक्ट जो होते हैं, उसको आपने समझा, उसको अपने लैंग्वेज में लिख दो। और जब आपको रिवीजन करना होगा तो आपके अपने नोट्स रेडी है। भाई आपने पूरे दिन भर में जो पढ़ा है आपने अपना उसका एक दो पन्ने का नोट्स बना दिया, कुछ नहीं खोलना आपको, अपने नोट्स उठाए, रिवाइज किया, and that's it. Revision has to be regular. या तो आप अगले दिन पढ़ाई करने से पहले रिवीजन करो या रात को रिवीजन करो, है ना। अगले दिन morning is the best time to revise. फिर रिवीजन करो डेली बेस पे, फिर वीकली बेस पे। संडे को आधा दिन you know एक गैप दो आप, जिसमें कि आपने आधा दिन रिवीजन बाकी एक्टिविटीज़ करी और आधा दिन अपने माइंड को रिलैक्स होने दिया। गैप भी बहुत ज़रूरी है, अपनी हॉबीज़ को टाइम देना भी बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई, हॉबीज़ को दो, लेकिन एक बार स्लॉट आपका पढ़ाई का हो जाए तब। बाकी अपने आप को टाइम दीजिए जो आपको और करना पसंद है। देखो मैं ये नहीं बोलता हूँ कि सारी चीज़ें छोड़ दो, बट द पॉइंट इज़ कि जो चीज़ आपको करनी पसंद है वो करनी बहुत ज़रूरी है, ताकि बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है लाइफ में, है ना। तो ये कुछ चीज़ें हैं यार, देखो मैं बहुत बार बोलता हूँ इनको अपनी वीडियोज़ में, तो इनको इंप्लीमेंट करिए अपने प्रिपरेशन में और आपकी प्रिपरेशन बहुत ज़बरदस्त हो जाएगी। All you need is discipline, consistency. बाकी पढ़ने के बाद अच्छे से रिवीजन पे जोर डालिए और प्रैक्टिस दबा के कीजिए। तो बाकी यही है कुछ मेरी तरफ से कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स, इनको फॉलो करिएगा। बाकी कहीं पे कोई दिक्कत परेशानी होती है तो बेशक कमेंट करिएगा and I will resolve your doubts. तो इसी के साथ और भी मैं और ऐसे ही अच्छी वीडियोस लाऊंगा guys. So thank you so much. And अगर वीडियो एंड तक देखा है तो बताइएगा कैसा लगा या कौन सा ऐसा पॉइंट है जो आपको बहुत पसंद आया है, तो it will be you know great to hear from you. So thank you so much and have a good day.